हेलो जी नमस्का सत्रेका लादब केमो नाच्छो मैं हूँ अभी कन्नूर में कन्नूर के लाइट हाउस में और एक्स्प्रोर कर रहा हो कन्नूर सिटी लेट्स गो कन्नूर जो कि नॉर्दन पार्ट आफ केरला का एक डिस्ट्रिक्ट है ब्रेटिश गोलोनियल पीरड में कन्नूर नाम से जाना जाता था माना जाता है कि कन्नूर दो मल्यालमग वर्ड से मिलके बना है कनन जो कि है ल denial क्रिशन और मतलब place तो कन्नूर का मतलब हुआ the place of lord Krishna पूरे इंडिया में यह एक लौती ऐसी जगह है जिससे target किया गया Portuguese, Dutch, French, British और Germans द्वारा यहाँ पर राज करने के लिए और Arabs, Hebrews, Persians द्वारा यूज किया गया यहाँ पर ट्रेडिंग के लिए 17 शताबदी में कन्नूर, Oracle Dynasty का capital था और जब यह जगह Britishers के control में आया तो उन्होंने यहाँ पर cantonment established किया 1709 से 1887 के बीच कन्नूर इंडिया के West Coast का British Military Headquarter हुआ करता था और यहाँ का cantonment board, कन्नूर cantonment board इंडिया के 22 cantonment में से एक है और केरला का एकलौता cantonment है culturally भी कन्नूर काफी rich है यहाँ के मंदिरों में होने वाले थयम performance एक integral part है केरला का और इसे देखने लोग दूर-दूर से आते हैं इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कन्नूर का सबसे खुपसुरत बीच पयम्बलम बीच कन्नूर का lighthouse जहांसे पूरे कन्नूर सिट्टी का panoramik view दिखता है कन्नूर कोटा यानि की कन्नूर फोर्ट जो कि वास्कोर डिगामा के भारत आने के बाद बनाया गया माफिला भी जो किया एक क्रिशिंग हार्वर और हाँ लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगा लेंग्विज बैरियर के वजे से क्या दिक्कत हुई मुझे बड़ने विट्टे एज्यानी अब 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 भी देख पा रहे हुए कि दूप बहुत ज्यादा तेज है लेकिन इस दूप में मत जाहिए केड़ा में अभी मौन्सून चल रहा है अभी दूप है पंदर मिन बाद बारिश हो जाए कुछ कहने सकते है और यह है पेमबलम बीच पार्क यह मैंने ले लिए इसकी टिकट 20 रुपीज इसकी एंट्री फी तो इस बीच में ऐसा कुछ खास है नहीं सिर्फ और सिर्फ जूले लगे हुए अगर आप बच्चों को साथ ट्रेवल कर रहे हैं तो यह जगह ठीक है बच्चे यहां पर खेलेंगा अराम से और आप बैठ जाहिएगा कहीं पर एनिवे जब चलते हैं बीच के तरफ और बी पाने के पास बिल्कुल ना जाए ऐसी बॉर्णिंग दे रखिये हैं कनूर टाउन से लगबक दो किलोमेटर की दूरी पर यह बीच पयम्बलम बीच कनूर के पांच बीचों में से एक है बीच का वैसे मतलब होता है समुद्र तट और अरेबियन सी के तट पे है यह खुब किलोमेटर लंबा है और टूरिस्ट और लोकल्स दोनों के लिए एक फेवरेट हैंग आउट फ्लेस है यह बीच इतना पॉपिलर है कि कई साउथ इंडियन फीचर फिल्म्स में इस बीच को दिखाया गया दो तरह के लोग होता है एक वो फूलव बीचेज और दूसरे वो वोलु बॉंटीज की मुझे पता नि मैं कॉन्जे तरह हूं क्योंकि मुझे दोनों से ही प्यार है वीचेज और माॉंटें से मैं अपने सीरीज में फिगर आउट करके बता उं कि मुझे क्या जाता पसंद है तब तक आप कमेंट करके बताएं कि आपको क्या पसंद है यह आपका आवला यह क्या है मैंगो ओके यह पाइनपल यह पाइनपल दे दो और यह क्या है इस वाटरमेलन है अच्छ ऐसी देते हैं इस पाने मिर्ची है इस वेसे पाइनपल का टेस्ट खोड़ा सा मीठा है खटा है और तीखा भी है अब अब अच्छा यूनीक नया मेरे लिए पैंबलम बीच से में जावता करनू लाइट हाउस की तरफ लगबख दो किलुमेटर का वॉक है और बीच में मुझे एक खुबसूरों सा घर दिखा जो कि ही था वॉक करने का कि बीच रास्ते में मुझे कुछ ऐसे हिडिन जैम्स दिखे जिने मैं देखते हुआ आगे जाओं और यह जो घर है यह ठीक सामने है इसी एचस पॉली क्लिनिक कन्नूर के तो यह मैं आ गया हूँ कन्नूर लाइट हाउस और यहां से इसके एंट्री है और इसके एंट्री फी है 20 रुपीज एडल्ट के लिए चिल्डरन के लिए 10 और फोटाग्रफी अगर आप कर रहे हैं मुबाइल से फोन फोटो जो भी है उसका एच चार्ज इस 20 रुपीज तो इस टिकट में आप पहले मुजियम देख सकते हैं मुजियम देखने के बाद आप लाइट हाउस में उपर चड़के जाएं और वहां से बहतरी नजारा देखें यह है लाइट हाउस मुजियम और इस मुजियम में वो सारी एक्क्यूपमेट्स दिखाए गए हैं जो कि यूज किये जाते हैं लाइट हाउस में पंदरवी शताबदी से कंणूर एक इंपोर्टेंट सीपोर्ट रहा यहां के रूलर्स के लिए और इसी वज़े से कई जहाज यहां आते रहते थे लेकिन अंधेरी और तुफानी रातों में सेलर को समुदरी तट देखने में और समझने में दिक्कत होती थी और इसी वज़े से वे से टैम पे अपने जहाज की स्पीड कम नहीं कर पाते और टक्रा जाते थे किनारों से जिससे जहाज को भी नुकसान होता था इसी को देखते हुए लोगों ने पहाडियों के उपर आग जला कर समुदरी जहाजों को संकेत देने लगे उसके बाद फिर कोईले और तेल के मदद से लैम जलाया जाने लगा यही डैबलप होते होते लाइट हाउस बना समुदर किनारे और लाइट हाउस बनने का भी यही परपस था कि सेलर्स को दूर से दिख जाए समुदर के किनारे 75 फीट के हाइट पर बनाई यह लाइट हाउस केला का पहला लाइट हाउस है जो की 1903 में बनाया गया और इस लाइट हाउस देट ओवरलुक्स द अरेबियन सी इस तेल उपरेशनल इस लाइट हाउस से आप अनॉर्मिक व्यू देख सकते हो कर्नूर सिटी का लेमिटलेस अरेबियन सी देख सकते हो बेबी बीच और पयमलम बीच भी देख सकते हो अब चलते हैं यहां से नीचे के तरफ बाप जहीं से मुझे नीचे जाना है बाइदे वे यह लेम्प होगा मुझे पता नीचे का मेकनिजिम कैसा है यह कैसे चालू होता है और कुछ ऐसा दिखता है यह कैमरा बंद करके मैं आराम से नीचे जाता हूँ पता चला कि यह रिकॉर्डिंग है चकल में कर्णूल लाइट हाउट से लगबग एक किलोमेटर की दूरी पर है बेबी बीच बेबी बीच इसे इसलिए बोला जाता है क्योंकि यह छोटे साइज का बीच है लेकिन इसके नाम और साइज पर मज जाएए यह बीच काफी खुबसूरत है एक्चुली बेबी बीच पैम्बलम बीच का यह एक पार्ट है और लोग इन पत्थरों पे बैटके अरेबियंसी का पैनॉर्मिक व्यू देखते है दूर वहाँ पे देखे लाइटाउस है वही पे मैं था और वहाँ से मैं यह सारा नजारा देख रहा था वैसे यह बीबी बीच नहीं है जो असल बीबी बीच है वो अब मिलीटरी केमपस के अंदर आ चुका है वहाँ हम लोग नहीं जा सकती क्योंकि वह रेस्टिक्टेड एरिया है और गूगल लोकेशन भी अंदर का ही लोकेशन दिखा रहा था खेर कोई बात नहीं यहां से हम लोगों ने यह देख लिया काफी खुबसुर नजारा और अब यहां से चलते हो होटल ओधीन के तरफ वहाँ पे मैं खाऊंगा अपना लंच क्योंकि बहुत जादा भूग लगी है तो मैं गया था अब होटल ओधेन वहाँ पे मैं इतनी जादा भीड देखी कि मेरी हिम्मत नहीं हुई कि मैं वहाँ पे बेट करूं और फिर खाना खाऊं इसलिए मैं यहां पर आवाया हूं सदीता जूस कॉंडर और यहां पर मैंने लिया यह कॉकटेल और वड़ा यह खाता हूं और फिर मैं जाऊंगा आगे एक्स्प्लोर गरने के लिए नाम कॉक्टेल है लेकिन है ये मॉक्टेल, मिक्स्ट फ्रूट्स का और कन्नूर में काफी पॉपिलर है तो मैं अब आ गया हूं कन्नूर फोर्ट और अब चलते देखने बीच साइड फोर्ट को अब यहां की 25 रुपीज है अभी मैं यहां पर हूं और यह फोर्ट इतना बड़ा है मालाबार कोस्ट में बना यह ट्रेंगूलर फोर्ट जिसे कन्नूर कोटा भी कहा जाता है 1498 में जब वासको डिगामा भारत आए तो यहां के लोकल कोलोथरी किंग ने समीन का कुछ हिस्सा फुर्ट गालियों को दिया ताकि वो अपना यहां पर सेटल्मेंट बना सके उसके बाद 23 अक्टूबर 1505 में यहां के राजा ने पॉर्टूगीज लीडर फ्रैंसिसको डे अलमीदा को पर्मिशन दिया कि वो अपना यहां पर फोर्ट बना सके कुछ दिन के अंदर ही यहां पर एक वुडेन फोर्ट बनके तयार हुआ और फोर्ट बनते ही फ्रैंसिसको डे अलमीदा ने अपने आपको यहां का वाइसरोई गोशित किया और वो पहले पॉर्टूगीज वाइसरोई आफ इंडिया बने अब बीच साइड चिटी में कोई भी जगह चले जाओ इस समुद्र आपको जरूर देखने को मिलेगा और सेंट एंजिलो फोर्ट में मैं भी यहां पर खड़ा हूँ और इसमुद्र का यहां से भी यह नेवर एंडिंग समुद्र का खुपचरो नजारा और यह जो भाईया आप देख रहे हैं यहां पर बैठे हुए है यह मचली पगड़ रहे हैं और काफी टाइम से देख रहा हूं मैंने अभी तक तो मचली हाथ नहीं आई और यहां पर यह लाइन से तोपे बिच्छी हुई हैं कि अगर समुद्रे से कोई भी पायरेट या फिर कोई दुश्मन जहाज इस किले की तरफ या फिर इस टाबू की तरफ आती होगी तो उस पर हमला करते होंगे ओविसली एक वार्णिंग देने के बाद 15 फरवरी 1663 में डच ने इस किले को कैप्चिर किया पुर्तगालियों से 1772 में डच ने इस किले को अरकल डाइनिस्टी के किंग अली राजा को बेज दिया बिल्टिश अर्च ने फिर इस से 1790 में सीज किया और यूजड इट अस वन ओफ दिया मेजर मिलिटरी स्टेशन्स ऑन दा मालाबार कोस्ट इस्टोरिकली यह फोट काफी अरेच है मैंने आपको बस थोड़ा सा बताई इस फोट के बारे में इस यू आरे हिस्ट्री लवर और यू शुड विजिट इस प्लेस मुझे लगा कि मैं इतनी दूप तो सहन कर लूँगा लेकर बहुत ज्यादा तेज दूप हो गई अब अब यह दूप अब एनरजी सोख रही है कहा में सोच रहा था कि केल्णा में मॉन्सून चल रहा है 15 मिनिट में बारिश हो जाएग तो मैं यह कह रहा था कि मैं पिछले नौ जिन से यहां केरला में था मेरा शूप था यहां पर और मौसम ऐसा था कि अगर 15 मिनिट आदा घंटा रूप तेज हो जाती थी तो पारिश हो जाता था एककाम लेकिन आज ऐसा नहीं हुआ आज सुब से जो गर्मी है अभी तक बह अब काफी गर्मी तेज हो चुकिए मतलब यह सहनिया वाली गर्मी हो गए है सेंट एंजिलो फोर्ट से में पहुंचा मापिला बे जो कि एक नैचरल हार्बर है मापिला बे इसे इसकी बनावट के वज़े से कहा गया है पोला थिरिज डैनिस्टी के टाइम पे यह बे फेमस था एज अ कमिर्सियल हार्बर जो कि लिंक करता था यहां के रीजन को लक्षवदीप और बाकी कंट्री से यह बे वैसे फंक्शनल है एज फिशिंग हार्बर नौट एज टूरिस देस्टिनेशन लेकिन आप इस कलरफुल जगह पे आ सकते हो और यहां पे होने वाली एक्टिविटीज देख सकते हो और यहां के लोगों से इंट्रेक्ट करके फिशिंग के बारे में और जान सकते ह क्या कर रहे हैं अब दोओ सब्सक्राइब करना हो अनले आप अस निच्अए उसका जाली by झाली खुला हुआ उसको बांध रहे हैं गया अच्छा तो यह की मश्य पगपदर तो टूट जाता है जली पतर से तो जाता है तो यह डेली का काम है है वाग कितना कीलो मशली आप च्छै कोटा में कितना किलो होता है 15 किलो सबस्ट आइए सारी नाओ गई अक्सर यह हो जाता है कि जब मश्लिया पटते हैं तो जब जाला पिछाते हैं बैसे के लिए समुद्र में तो पत्थर से और किसी और चीजों से उज फट जाता है तो लगबग हर दिन का इनका टास्क होता है कि वो जाला रिपेयर करें और कभी काल ये भी होता है कि वो नाव में कुछ नुकसान हो जाता है तो उसे भी वो रिपेयर करते हैं और मैंने एक और चीज देखी यहाँ पर कई लोग उडिसा और बंगाल से हैं मतलब क्यषला से तो हैं यहां पर लोग लेकिन उडिसा और बंगाल से भी भी यहां पर आके काम कर रहे हैं, और मुने बात कियो उन्से तो वो बता रहे थे कि क्कटता में जैसे कि महींने किसे ऐख बंगाल के लोग से पुझा उन्हेने बले कि किक अच्छे रोजदार के लिए पिए पिए पिन लाइश्टायल के लिए मां्सायम को काव कर रहा हूं काफी अच्छा लगा मुझे देखके को केरला कोलकाता। और आची चलो दिल्ला कॉप डिसा मिलकर क काम कर रहा है कि में को लेकर जाओगी रही है lot बिलीव में यह लोग तयार होगे थे मुझे ले जाने के लिए लेकिन मेरे कुछ और प्लेंस थे बट डेफिनेटली यह चीज भी मैं एक दिन जरूर एक्सप्रियंस करूंगा तो मैं अच्छा जगा गया के ला इंदिया का अंदर बहुत अच्छा है तो मैंने पने पाथ सब्सक्राइबर यहां से कमा लिया है तेंक्यू गाइस यह है हारबर व्यूपॉइंट जो कि मापिला बे में ही है और यहां से आपको काफी खुबसूरत व्यू दिखेगा अरेबियन सी का साथी साथ यहां पर आपको कई लोग दिखेंगे मचली पगड़ते हुए और कुछ लोगों से मैंने पूछा कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं पर इसमें उन्होंने कहा कि एक होबी है और समुद्र किनारे ऐसे बैट की मचली पकड़ना अच्छा लगता है उन्हें अब यहां से मैं पहुँचा अरकल म्यूजियम केरला का एकलौता मुस्लिम शाही परिवार अरकल का यह रेसिडेंसिल हाउस हुआ करता था अरकल डैनिस्टी की खास बात यह थी कि इसमें एक महिला शासन किया करती थी जिनने बीवी कहा जाता था म्यूजियम में अंदर घुसते ही आपको ऐसा लगेगा कि अब सोलवी श्रताबदी में पहुँच गए हो इस म्यूजियम में आपको कई चीज़े दिखेंगी जो कि शाही परिवाल यूज किया करता था जैसे कि तलवारे, खंजर, दुर्बीन, मोहरे और भी कई चीज़े तो बहुत तेज़ भूग लगी थी, इसलिए मैं यहाँ पर रुका, एकपफ खाया, पॉड़ी शाय पिया, अब मैं जा रहा हूँ को टटटा बीच के तरफ ये बीच यहाँ से लगबग साथ किलोमेटर की दूरी पर है कि अच्छा बीच तो मैं पहुंच गया, मुझे लिए कुछ अच्छा बीच होगा, एक्साइटिंग सा बीच होगा, कितना हो गया 240, 240, कैसे किलोमेटर रिटेंचार यह आपने तो बोला नहीं, आप चार्जी नहीं, यह तो आपने बोको उस टाम बता है यहां, फूल चार्ज, अधि टाउन ए बस्टान डे हाईवे रोड आपने रिटेंचार्ज, तो रिटेंचार्ज मैं दूरी साथ में चलेगा, तो रूग पांच मिले रूगजा में च जोड़ेंगे और अभी आके उन्होंने बताए कि हाईवे से जैसी अंदर जाता है कोई गाड़ी उसका डबल चार्ज होगाता है, तो अभी मेटर में कुछ 105 बन रहाता, तो बोल रिटेंचार्ज भी इसमें एट हो चुका है, क्या कर सकता है आप, यहार मैंने उन्हें बो जो जोड़ेंगे यहां तक लेकर आया है, तो मुझे इनकी बादा समझ आ रही है, ना इनको मेरी बादा समझ आ रही है यह हो रहा है ना, ईसी होगए सोड़ेंगे डबल चारज का फिर्णा हो गया, तो अब पापपछोड़ेंगे, और कितना चार्ज लेंगे? गैरेंगे तोटल रोटल जो तोटल कम रोटीं, क्यों तूपटि निटान चार्ज मांगि लेके वीचा निटाने मादकते दिन्टी निमा रावाणी ले पूवा हुआ है मैं जल्टार पूग जाने इस बावले को यह वात नहीं यह तटड़ू भीच है थटटटडू, थटटटडा बीच। थटटडा बीच। तो इस बीच में मुझे कुछ खास तो लगा निए। बस यह की कम लोग है यहां पर, आप अराम से यहां पर एंज़ॉय कर सकते हैं बीच को। इसलिए हें यहां पर आ सकतना है। बाकी बीच देखना है नॉर्मल पानी बानी देखना है तो पैम्बलम बीच इस एनफ अब यहां से चलते हैं कि देख लिए बहुत जो देखना था तो मेटर में दिखा रहे है तू थर्टी पॉइंट ट्वेंटी कितना हुआ यहा है किलमेटर सिट किलमेटर이면 30 लिए्ट अविछ कीलमेटर अहां ऐसे किलमेटर वम आख श encouragement इसस प्णनर केड़ दिखा मार्णस किसा किवेंटर किवेंटरी यह अपने है रुपीज को नहीं है तो तो टूसेवंटी इस सूछ का इस टूसेवंटी रुपीज थी ठूसेवंटी तो केडला की सड़क में मैं घूम रहा था और रास्ते में मुझे दिखा केलास बेल पगोडी और मैंने भाइया से बात किया तो इन्होंने बोला यह राजस्तान चित्ताडगर से है तो कैसे आना हुआ यहां पर काम को चकर में यह से पहले से गाड़ी था अच्छा तो कब आ सातात महिन हुआ हुआ भी हम एड़ है कि घौले भी जए अगोड़ी तो बहुत ब Evans बोला अठोल होगया अच्छा शमान लग जा तो क्या अं लकातहरा ही आंपर और यहां के लंग भार्Gen यह भील पकोडी आल काते贊 को데 चॉनोल्ट कंूर के गलियों में मुझे यह बेल प अभी मतलब भासा बोल पा रहे हैं अल्क मल्याला लोगा पर पसंद करदें यहां पेलोगी है वेलपुरी छादा है जमेश पहला नंबर मसाला पुरी आखा घाल घालते हैं मुझे कुछ दोस्त मिल गए यह लोग पतणा बिहार से हैं और इन लोगों तोस्ती हो गें इतनी ब एक चाई शौप है जिसमें बहुत अच्छी चाई बनती है वो शाफगर टाइम भी हो गया और वो होटल है एमार होटल है अधर अच्छा शेशन ये बादु में चाई होटल है अधर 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 पहले चाई पीटें वहीं पीटें तो वहां पर कॉंची चाई पीएंगे हम अधर बीकरी रेस्टों एंड केटरिंग और यहां की चाई काफी अच्छे होती है जो कि यह लोग बता रहे हैं एट सी कोई मुझे बताइए कि मैं अधर्शं आपने अधर्श हो कहा on पटना से हम लोग नहीं है हम लोग आए है कि मदवणी से अधुक्ते वह ट्रेन जयनगर से बंती है जो फिक है खोटा नो ट्रेन के बाल दूसरा ट्रेन को अधर के हम लोग को नोरा है अच्छा तो कितना टाम लगा को हमको ट्रेन अधाल मतलकिकारा में शेयर आज चौंसट यह था कन्नूर मुझे ये जगह एक्सपोर्ट करने में काफी मज़ा आया अगर आपको भी अच्छा लगाओ देन हिट दा लाइक बटन और शेर विथ यूर फ्रेंड और फैमली नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपको दिखाऊंगा एस्या की लॉंगेस ड्राइविन बीच थलसेरी फोर्ट फिशर्मेन कैसे मचलिया पगड़ते हैं मल्यालम फिल्म की स्टूटिंग कहाँ पे होती है थलसेरी में और भी बहुत कुछ तो इस वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें मैं मिलता हूं अगले वीडियो में बगब बगए